लोग सबा चुनाओं के बाद राजस्थान में पाच विधान सबा सीटों पर उपचुनाओं होगा। इन पाच सीटों पर वैसे तो पहले से ही बिजेपी की हाल अच्छे नहीं है। लेकिन प्रदेश में सत्ता भाच्पा की है। ऐसे में उपचुनाओं ने सत्ता और प्रदेश में पाच सीटों पर उपचुनाओं होगे। इसमें दोसा देवलियुनियारा, जुन-जुनू, खीवसर और चोड़ासे विधान सबसीट शामिल है। पाच सीटों में तीन कॉंग्रेस, एक आरेलपी और एक भारती आदिवासी पार्टी के पास है। ऐसे में कॉंग्रेस की इंडिया गड़बंदन के तहट आरेलपी और भारत आदिवासी पार्टी से समझोता हो सकता है। यही भाच्पा के लिए टेंशन की वज़ा है। इसके अलावा भी पिछले 10 साल में चाहे लोकसभा या विधान सबस्वा उपचुनाओं हो। उनमे की भाच्पा अपने ट्रेक रिकोर्ट को लेकर चलते थे। वही राजस्थान में साल 2014 से 2024 के बीच अब तक विधान साबा की 17 सीटों पर उपचुनाओं हुए। इनमें से कॉंग्रेस ने 12 सीटों पर जीत दर्च की साल 2014 के अप्रेल मई में नासिरबाद, वेर, सूरजगर और कोट अदक्षिन सीट पर उपचुनाओं हुए। प्रिदेश में भाच्पा की सिरकार होने के बाद भी चार सीटों में से सिर्फ एक सीट पर भाच्पा जीत पाई। नैसिरबाद, वेर और सूरजगर पर कॉंग्रिस ने कबजा जमाया। जबकि कोट अदक्षिन की सी और मांडलगर पर कॉंग्रेस जीत इसके बाद विधान सब उपचुनाओं 2019 से 22 के बीच में नो सीटों पर उपचुनाओं है। इस बार कॉंग्रेस सत्ता में थी। कॉंग्रेस ने फिर भी नो उपचुनाओं में से साथ जिसमें मंडावा, सुजानगर, सरदार शहर, सहर धार्यावाद, वल्लबनगर और रामगर सीट पर जीत दर्च की, जबकि भाजपा को केवल एक सीट राजसमन पर जीत नसीद हुई थी। वही एक सीट खीवसर पर रास्टे लोक्तंत्रिक पार्टी ने जीत दर्च की, वही 2014 में करणपूर विधान सबस सीट के लिए उसको हार नसीब होगी, ये देखने वाली बात होगी, तमाम खबरों के लिए देखते रहें, दनगरी न्यूस शुक्रिया